Shalom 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 प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम में। तो ये समय हम सब देख रहे हैं, होने वाले तमाम घटनाक्रम किस रीति से हमारे देश में घटित हो रहे हैं, उनका अवलोकन करना बहुत ज़रूरी है। जो वचन हमें दिए गए हैं उसके अनुसार कि इन समयों को पहचानने के लिए प्रभु यीशु ने कहा, वचन ने कहा, तो हमारी दृष्टि खुली रहनी चाहिए। घटनाक्रम जो शुरू हुआ, हमें ऐसा लगता है मणिपुर, नहीं मणिपुर वहाँ का एक, वहाँ पर हुई दुष्ट की एक घिनौनी कार्रवाई थी, योजनाबद्ध, और इसके पहले जो चलता रहा, मैं बार-बार बोल रहा हूँ, एक जबरदस्ती का गुमराह किया गया कि धर्म परिवर्तन, धर्म परिवर्तन, और जिसका कोई प्रमाण नहीं, सिर्फ एक दोषारोपण, एक झूठा दोषारोपण जो दुष्ट और शैतान का काम है, वो होता रहा, ये आप सब जान रहे हैं। और आने वाले समय के लिए इसके पहले मैंने आगाह कर दिया है कि किस तरह से दुष्ट इस देश में दंगा, अत्याचार, नरसंहार जैसी चीजें अगर घटित होती हैं तो कोई बड़ी बात नहीं हो जाएगी, क्योंकि जिस तरह से जब बोलते हैं कि धर्म का नाश हो रहा है और संसार के बनाए धर्म के अनुसार ये क्रोध और ऐसी चीजें, घमंड और नीच, ये चीजें जब आ जाती हैं धर्म की जगह पर, तो पवित्र शास्त्र में साफ कहा गया है कि जब नीचता का आदर होता है तो दुष्ट, दुष्ट लोग अकड़ते फिरते हैं। वो हम पूरे परिदृश्य में देख रहे हैं कि दुष्ट ने कैसी दुष्टता कर दी है मनुष्य को मनुष्य से दूर करने के लिए, और सिर्फ अपनी अहमियत और उन बातों को दिखाने के लिए जो एक मृगतृष्णा है जबरदस्ती की। और ये स्वीकारते हैं कि जब क्रिश्चियंस को, ईसाइयत को आगे बढ़ते देखते हैं और प्रभु यीशु के नाम से सारे आश्चर्य कर्म और चमत्कार की सच्चाइयां देखते हैं, तो मन ही मन तो स्वीकार करते हैं। आज हमारे इंडिया में 30 से भी ज्यादा प्रतिशत लोग प्रभु यीशु को ग्रहण करे हुए हैं, स्वीकार करे हैं अपने अंतर्मन से, और उससे कहीं ज्यादा होंगे ये सच्चाइयों के कारण। पर समाज का दबाव और जिस तरह से अधर्म ने अपने पंख फैलाए हैं पूरे, और लगातार एक षड्यंत्र जो शैतान हमेशा करता रहा है और कर रहा है, तो हमें सिर्फ वचन पर भरोसा है, परमेश्वर पर भरोसा है, पवित्र आत्मा पर भरोसा है, प्रभु यीशु पर भरोसा है, जिसने हमसे वादा किया कि ऐसे दिन आएंगे। पवित्र शास्त्र में कहा गया है कि जब प्रभु यीशु की परीक्षा हो रही थी, तीन परीक्षाओं का था, तो उसमें एक शब्द, एक बात पूछा गया कि तू जब तू भूखा है तो पत्थर से कह कि ये रोटी बन जाए, शैतान कहता है। और प्रभु यीशु ने जो जवाब दिए वो व्यवस्था विवरण अगर हम आठ का तीन देखेंगे तो बहुत स्पष्ट हो जाएगा कि प्रभु यीशु ने कहा कि मनुष्य रोटी से ही नहीं पर किससे जीवित रहेगा। मैं ये पढ़ देता हूँ। व्यवस्था विवरण आठ तीन, उसने तुमको नम्र बनाया और भूखा भी होने दिया, फिर वह मन्ना जिसे न तो तू और न तेरे पुरखा ही जानते थे वही तुझको खिलाया, इसलिए कि वह तुझको सिखाए कि मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं जीवित रहता, परंतु जो जो वचन यहोवा के मुंह से निकलते हैं उन ही से वो जीवित रहता है। प्रभु यीशु ने दुष्ट को डांटा कि दूर हो जा शैतान, तो सिखाए ऐसे दिन जब आ रहे हैं जो हर वचन उसके मुंह से निकला है। पवित्र शास्त्र में यहोवा की यह वाणी है, यहोवा तुझसे कहता है। हम मसीह जानते हैं कि यहोवा परमेश्वर का नाम है, सृष्टि रचयिता का नाम है। आज जब ये सब कुछ हो रहा है तो देखिए, उसके पहले जब हम ये जानते हैं कि घृणित वस्तु का ऐसी जगह पर बैठाया जाना, तो एक घृणित चीज जिसको सिंगौल बोलते हैं, एक ऐसा जो दिखाता है शासन के लिए, वो संसद में जब रखा गया और उसके बाद से पूरा क्रम देखिए कि कैसे कैसे घटित हो रहा है सारा कुछ। निश्चित जो कट्टरता है वो संविधान विरोधी है और अपनी मनमानी करने के लिए अधर्म के जितने काम किए जा सकते हैं वो हमारे सामने उसका एक नमूना है सिर्फ मणिपुर। इससे कहीं ज्यादा भयानक घटनाएं अब लगातार आप होते हुए देखेंगे, क्योंकि जिस संसद में तुमने वो वस्तु रख दी जो यहाँ के लिए थी ही नहीं, संविधान का आदर उस जगह पर होता था, प्रतिनिधियों वो जो चुन के जाता था उस प्रतिनिधि की लोगों से एक कमिटमेंट रहती थी कि मैं तुम्हारे लिए काम करूंगा, भलाई करूंगा, अच्छा करूंगा। अब वही चीज वहां पर बदल गई। इसको बहुत गंभीरता से समझ लीजिए कि ऐसी वस्तु जब वचन कहता है ऐसी जगह पर तुम देखोगे तो सतर्क हो जाना है। और ऐसा समय आ सकता है हमें, हाँ, हम जो जीवित रहना है परमेश्वर के वचन से रहना है, क्योंकि उसने बोला है कि मत डर, मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं त्यागूंगा, चाहे कितने भी भयानक दिन आए। और इसी के लिए मैं कह रहा हूं कि व्यवस्था विवरण सात से करीब ग्यारह पढ़ लेना और यशायाह 49 से 51 तक कम से कम ये चीजें पढ़ के इसको दोहरा लेना। ये अंतिम समय में ये आपके आंखों के सामने होते हुए दिखेगा, जो साफ-साफ दिख रहा है और हर कोई ये कह रहा है। आज प्रार्थनाओं की आवश्यकता है, प्रत्येक प्रतिनिधि के लिए आवश्यकता है हमारे देश, जो संविधान का रक्षक बना हुआ है और उन तमाम रक्षकों के लिए है, क्योंकि इतना भ्रमित अंधेरा कर दे, कर दिया है, ये अंधभक्त जैसे शब्द आ रहे हैं। ये पीछे शैतान का काम है जो अपने अंधेरे को स्थापित कर रहा है अधर्म के द्वारा, और उसमें बहुत सारे ऐसे काम अभी आने वाले भविष्य में होने जा रहे हैं। पर एक चीज और है कि पवित्र आत्मा जो ये सचेत कर रहे हैं, पवित्र आत्मा के द्वारा यीशु के नाम में हम सबको चाहिए कि इन सब के लिए जो प्रार्थनाएं हों कि इनका मन बदले। वो कठोरता जो ला दी गई है एक दूसरे के लिए, कितना बड़ा विभाजन है ना राजनीति। हमने जो देखा इसमें व्यवस्था विवरण में कि हम जीवित परमेश्वर के वचन से रहेंगे, लोगों की दया से नहीं, सांसारिक रोटी से नहीं। ये जब पक्षियों का, चिड़ियों का, जानवरों का ध्यान रखता है परमेश्वर, तो उसने कहा है तुम तो मेरी सर्वोत्तम कृति हो, जो उससे प्यार करते हैं, जो सचमुच में उसके आज्ञाकारी हैं। तो ये जान लो पूरी रीति से, चाहे कितना ही, क्योंकि बहुत भयानक समय होना है, ये पूरे क्रोध में पूरी दुष्टता के साथ योजनाएं और सारा प्रदर्शन होने वाला है, जिसे गृह युद्ध नाम दिया जा सकता है, नरसंहार नाम दिया जा सकता है, कुछ भी नाम दिया जा सकता है, पर उथल-पुथल होने वाली है। उसकी घंटी उस समय से बज गई जब संसद में वो चीज रखी गई जो वहां के लिए है ही नहीं, और उसके परिणाम हम देख रहे हैं। इससे भयानक परिणाम बीजेपी को भुगतने हैं। जबरदस्ती में कई सोच रहे होंगे, वो जान रहे हैं कि क्या हो रहा है, सभी उन्हें मजबूरी है, बोलना है, और ये सारी चीजें क्योंकि समाज के साथ रहना है। राजनीति में दल, वो भी तो एक जात है, राज, अम, कोई भी पार्टी असमंजस में पड़े हुए हैं। पर हाँ, कुछ समय बाद निश्चित सूर्योदय होना है, प्रकाश आना है, और ये आएगा इन दिनों में लगातार उपवास और प्रार्थनाओं के द्वारा, और ये घटनाएं घटित होते रहेंगी। पर जब ये एक स्थिति आएगी तो ये घटना के बाद जब ये आकलन करेंगे तो इनके हृदय मन बदलेंगे और फिर एक दूसरा समय भी चालू होने वाला है। धीरे धीरे, जब तक बहुत भयानक और ये स्थिति में पहुंचने से पहले ये वचन की ये सच्चाई मुझे आवश्यक लगा कि इन बातों पर ध्यान रखें।
ये सिर्फ हमारे लिए यरूशलेम जो हम हैं तो इज़राइल हमारा यही है। आज देखिए ईसाइयों पर दोष लगा दिया गया, वो पांच जो रेड हाइपर लाई गई कि तुमने लाया, जिस तरह से लाई गई उनमें टैग वगैरह नहीं लगाया, तो जबकि वहां पर भी मंदिर निर्माण होना है और वहां भी घृणित वस्तु बैठना है। आपने देख लिया है वहां पर जुडिशियल जो रिफॉर्म के लिए जो बिल आया वो सहमति से पास हो गया। हमारे इंडिया में भी वो पास होगा, कभी भी पास हो सकता है। जो चाहता है संसद, पूरा सदन जिनका बहुमत है, हम हैं, हम बदलेंगे। सुप्रीम कोर्ट को जो अधिकार है, ये रिफॉर्म जो जुडिशियल है, उस अधिकार को खत्म करके हम तुम्हारी नियुक्ति करेंगे, हम वो करेंगे जो भी रिफॉर्म करना है। और उसमें हमने देख लिया कि बहुत सारी चीज़ें चलती आ रही थी, छोटी-छोटी, आ, देश को एक लग रहा था नहीं अब अच्छा हो जाएगा, अब अच्छा हो जाएगा। कार्यकालों को समझें, समय को पहचानें और निश्चित एक दूसरे के लिए इकट्ठे हों, प्रार्थना करें। और वो जो फैलाया जाएगा आने वाले समय में, पहले से बता रहा हूँ, झूठ की हिंदू क्रिश्चियन के बीच में भी एक बड़ी दरार ये डालने वाले हैं और जिसकी शुरुआत हो चुकी है। हाँ, इन सारी चीज़ों का होना भी निश्चित है। और फाइनली प्रभु यीशु शैतान पर विजयी है, तो हमें डरने की जरूरत नहीं है। उन वो हमारी रक्षा नहीं कर सकते। यहाँ के संविधान की स्थिति देख लिए, न्यायालय की स्थिति देख लिए, हमारा रक्षक हमारा परमेश्वर, हमारा प्रभु यीशु और पवित्र आत्मा है और उसका वचन। हाँ, उस प्रभु यीशु को मानने वालों के साथ जो जो होना है, निंदा से लेकर हवालात में डालने से लेकर प्रताड़ना है, ताड़ना है और कत्ल और गारत, ये होना है। वो उसका जो मणिपुर में जितना घिनौना देखा गया है और सारा विश्व अचंभित है कि ऐसा घिनौना काम हिंदुओं के बीच में ये नहीं है। वो अहिंसक लोग हैं, अहिंसा परमो धर्मा उनका मुख्य है, पर कट्टरता ने एक ऐसा धड़ा जो शैतान के हाथ में पड़कर यहीं के भारतवासियों को ही सत्ता का लालच, और क्योंकि वो लालच देता है, शैतान लालच देता है ना, और लालसा और नाना प्रकार की चीजें आप लोग सब सुन रहे होंगे, क्योंकि वो चीज वहां पर रख दी गई है। सेंटर विस्टा में जो बनाया गया है भवन, सिंगोल रखा गया है और वो चोल साम्राज्य से संबंधित है, जो तमिल लोगों ने वहां पर आकर उसकी स्थापना एक तरह से प्राण प्रतिष्ठा की। और असर इन सारी चीजों के जो प्रतीक के सामने आपके सामने हैं, ये आपको निश्चित करना है कि संसद में क्या होना चाहिए और ये सब बदल सकता है, क्योंकि मनुष्य की कोशिश योजनाएं राजनैतिक तरीके से नहीं, जब तक इनका हृदय परिवर्तन नहीं होगा, जैसे हमारे मसीह भाइयों का है हृदय परिवर्तन और एक सच्चाई उनको दिख रही है, तो जब तक ये कहेंगे नहीं, यीशु के नाम में मांगेंगे नहीं ये भारतवासी, और उन्हें मांगना चाहिए क्योंकि परमेश्वर ही मनुष्य बनकर आया, ये स्पष्ट है। हाँ, ओठों से आप इसलिए स्वीकार नहीं करते, मैं कारण समझ सकता हूं, पर अब देश को जरूरत है प्रत्येक के लिए, प्रत्येक के द्वारा ऐसे जो शैतान के सिकंजों में जकड़े हैं, सिर्फ मुक्ति दिला सकता है प्रभु यीशु का जीवित नाम, और बदल सकता है वो सारी चीजें, क्योंकि परमेश्वर धर्मी और न्यायी है और वो भलाई का परमेश्वर है। हमारे सामने झारखंड वो स्थिति को दिखा रहा है। लोग आकलन अपने अपने तरीके से करते हैं, विश्लेषण करने वाले, जो राजनैतिक विश्लेषण करने वाले हैं, अपनी अपनी जो माइंड सेट है उसके अनुसार उनके अचेतन में और उनका मानना वो विचारधारा और शिक्षा के अनुसार है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो एक गुलामी में है, स्वतंत्र नहीं हुए हैं, और उसी के आधार पर उनके विचार हैं, और इसीलिए वो आखिरी तक स्थायी नहीं होते, परिवर्तन हो जाता है। तो हमें उन बातों की तरफ ध्यान न देकर सिर्फ ये कोशिश हमारी हर दिन रहनी चाहिए अपनी प्रार्थनाओं में, क्योंकि ये सब हमारे भाई बहन हैं। विचारों में असमानता स्वाभाविक बात है। इनके धर्मों के काम, ये जो धर्म है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, और अपनी अपनी स्वीकार्यता है, पर ये समय जो है ये किसी रीति से, क्योंकि इनके पास सॉल्यूशन नहीं है, एक तरीका करा जा रहा है। प्रेम मुख्य है बिल्कुल, नफरत दुष्ट का काम है बिल्कुल। सचमुच में साफ हृदय होना बहुत कठिन है मन का। और ये जो वोट की राजनीति है, जो खरीद फरोख्त से संबंधित है, इसको आप नहीं नकार सकते। मैंने पहले भी बोला है, जो अपराधीकरण हुआ है राजनीति का, और अपराधी लोग ज्यादा मात्रा में हैं और उनका उद्देश्य तो ये झटके देश को मिलना है। और इस पर विचार करने के लिए पहले भी मैंने कह दिया है कि एक ठोस निर्णय लेना चाहिए एक साफ चरित्र के लोगों के द्वारा, जिसको वो पवित्र मंदिर कहते हैं संसद, वहां घिनौने लोग क्यों हो, अपराधी क्यों हो? अगर सचमुच में हम भारत से, इंडिया से प्रेम करते हैं, चाहे हम कोई जात के हों, तो पहला काम ये जब तक नहीं होगा ये जातिवादी राजनीति, ऊंच नीच, ये हमेशा कटुता डालती रहेगी और ये शैतान का प्रमुख हथियार है। ये चाहे कुछ हो, हमने वचन जाना, ये परीक्षाओं के समय में जो आने वाली है, वचन हमें जीवित रखेगा, हमें पवित्र आत्मा के द्वारा मार्गदर्शन करेगा, हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करेगा। जीवन में जो भी जरूरतें हैं वो पूरी यीशु के नाम में पवित्र आत्मा के द्वारा होगी। जैसे मन्ना खिला दिया गया, कहाँ देखा था किसी ने, है ना, उस बियाबान में, उस जंगल में। और इस बात को बहुत ध्यान से अपने जीवन में और इसे बढ़ाना है कि हम जो मसीही लोग हैं, हम किसी से घृणा नहीं करते मनुष्य, हमें ये शिक्षा नहीं मिली। और कितना भयानक अत्याचार हम शुरू से सहते रहे, हमारे भाई बहनों के साथ कैसा कैसा व्यवहार सिर्फ ईसाइयत से घृणा करने के द्वारा हुआ। आज लोगों का मुंह खुल रहा है कि नहीं, और उसके बाद भी झूठा दोषारोपण, मैंने पिछले एपिसोड में बताया कि मतई पर हो रहा है, मतई हिंदुओं पर कुकी क्रिश्चियन आक्रमण कर रहे हैं। कितनी झूठी वीडियोस सामने लाई गई। तो ये सब शैतान का काम। ये पछताते हैं, कोई भी पछताएगा कि जब घमंड में भरे कैसे कैसे ये लोग जवाब देते थे, और जब ये सरकार में नहीं थे तो इन लोगों के प्रत्येक के जवाब सुनिए, इन लोगों के कैसी बात करते थे कि बड़े सभ्य हैं, पढ़े लिखे हैं। मेरी तो अवधारणा यही थी इन सारों के बारे में कि ये कांग्रेसियों में जो हैं उनसे कहीं ज़्यादा ये तो ये पढ़े लिखे कैसे निकले। उनके जवाब उनको मालूम है कि उनका कितना चरित्र परिवर्तन हुआ, कितने घमंड और कितनी अजीबोगरीब तरीके से जवाब देना जिसके द्वारा प्रतिनिधि बने हैं, नागरिकों को कितना तुच्छ समझ लिए। शैतान के कारण प्रेम खत्म हो गया, अधर्म इनका सामने आ गया। और जब ऐसा होता है तो हर चीज पूरी होती है, वो साइकिल पूरा हो रहा है। परमेश्वर बदलने वाला है लोगों के मनों को। हमें सहना है, धीरज हमारा प्रभु देगा, जीवित हर एक स्तर पर जीवित वो रखेगा, सिर्फ खाना पीना नहीं, हर चीज में रक्षा करेगा। वो हमेशा से करता रहा है। और जितना मसीहत को कुचला जाएगा, वो नियम लगता है ना, दबाव उसके विपरीत, उतना ही वो उभर के सबसे ज्यादा संख्याओं में प्रभु यीशु को स्वीकार करने वाले, उस नाम को ग्रहण करने वाले इस संसार में पाए जाते हैं। प्रत्यक्ष भी गिनती में बहुत हैं और अप्रत्यक्ष तो बहुत ज्यादा है। हाँ, उनमें अभी साहस की कमी है। तो प्रेम जो मुख्य है, जो प्रभु से मिला हमें, उसके प्रेम को जाने और उसकी शांति जो हमने पाए हैं Shalom, सारे मानव समाज के लिए है। हमारे प्रत्येक काम के द्वारा, हमारे देश के निवासियों के लिए हमारी सोच में पहला शब्द रहना चाहिए कि ये नहीं जानते कि क्या कर, इसलिए कि दुष्ट ने इनको अपना हथियार बना के अभी बहुत कुछ भयानक होना है, क्योंकि घृणित चीजें उस जगह पर रख दी गई और ये बात पूरी होगी, ये आमीन है पवित्र शास्त्र की। पर जीवित रहना, उसके साथ रहना, हमेशा का जीवन प्रभु यीशु के साथ है। तो ये बातें जो हमको दिखती हैं, ये तूफान यीशु के साथ ये कोई मायने नहीं रखता, ये विश्वासी जानते हैं। और मैं उनसे भी चाहूँगा जो इस तरह से डरे हुए हैं, प्रभु की शरण में आए, उससे मांगे यीशु के नाम में। वो ऐसा नहीं है कि, अम, उसने सारे जगत के लिए अपना प्राण दिया है, परमेश्वर है वो। तो प्रेम जो हमारे लिए बेस है, परमेश्वर प्रेम है, तो वो हमारे हृदय में हमारे देशवासियों के लिए और हर बात में सतर्क भी रहना है, अपने नाके बाड़े बांधे रहने हैं, दमदमे बांधने हैं, हमें निश्चिंत होकर सो नहीं जाना, क्योंकि शैतान कहीं से भी आक्रमण करेगा और इसके भयानक योजनाएं बहुत जल्दी, अब अगस्त शुरू ही हो गया है, 15 अगस्त हो जाने दीजिए, तब तक हो सकता है कुछ शांत रहे, पर जैसे ये होता है उसके बाद के परिणाम, कैसी कैसी घटनाएं और दुर्घटनाएं लगातार एक बवंडर जो उठना है, क्योंकि शैतान चाहता है कि तुम डरो और वचन कहता है, यीशु प्रभु कहता है मत डर, तो हमें नहीं डरना चाहिए। और जो गैर विश्वासी लोग हैं, जो प्रभु यीशु पर विश्वास नहीं करते, उन्हें भी मेरा यीशु मसीह नासरी के नाम में मैं चाहता हूँ कि प्रभु यीशु से मांगना और यीशु का नाम आपकी क्या है, कैसे हैं, वो धर्म कर्मों को नहीं देखता, सब उसकी संतान है, वो आपकी भी रक्षा करेगा। मैं सब हिंदू भाइयों से भी चाहता हूँ, मुस्लिम भाइयों से भी चाहता हूँ, ये जो कट्टरता ने इनको वो करा है और उसके परिणाम हम देखते हैं, तो सृष्टि रचयिता जो जन्म लिया इसीलिए और अपना प्राण दिया इसीलिए कि हम बच जाएं। और आखिरी में जब वचन ये कहता है कि हर घुटना झुकेगा और हर जबान अंगीकार करेगी कि प्रभु यीशु ही मसीह है और वो था, है और आने वाला है, क्योंकि ये जजमेंट टाइम है और उनके ये निशानियां हैं। मैं चाहता हूँ कि इसको बहुत ध्यान से सुनिए, उन वचनों को पढ़ लेना, उसमें बहुत सा है। अगली बार हम और आगे जाएंगे और मजबूती मसीह की देह को मिले। और ईसाइयत क्या है, मसीहत क्या है, क्रिश्चियन क्या होता है, हमारे भारतवासी जो जानते हैं उनकी शिक्षा और स्वास्थ्य सबका वो बड़ाई करते हैं, पर चरित्र और आचरण से हम आत्मिक रीति से भी मददगार बने उन्हें, क्योंकि हमें आत्मा की समझ है, आत्मा का ज्ञान मिला है पवित्र आत्मा के द्वारा कि ये सब अपनी आत्मा में आनंद और शांति पाएं। ये तूफान गुजर जाएगा। बहुत सारे लोग ऐसे खड़े होंगे नए, जिन्हें आप नहीं जानते। परमेश्वर अपने लोगों को चुन रखा है, वो अलग-अलग जगह पर उसकी महिमा के लिए खड़े होंगे। और दुष्ट जो प्रभु यीशु के द्वारा शुरू से हराया जा चुका है, मौत को हराया जा चुका है, निकम्मा किया जा चुका है, उसकी मौत की शक्ति को छीन लिया गया, हमने जीवन पाया। मौत हमारे लिए सत्य नहीं है, वो शरीर का सच हो सकती है, आत्मा के लिए नहीं। हम अनंत जीवन पर विश्वास करने वाले हैं, क्योंकि पुनरुत्थान प्रभु यीशु का हुआ है। और ये सब चीज़ें उसके आने तक ऐसी घटना घटेंगी कि उसकी सच्चाइयां और महिमा प्रकट हो। जैसे फिरौन के द्वारा परमेश्वर ने अपनी महिमा कराया था, आज भारत देश में इस कट्टरवाद का जो संगठन है शैतान का, उसके सामने प्रकट करवाएगा अपनी महिमा। और आप देखेंगे, हम देखेंगे, बहुत ज़्यादा समय नहीं बीता है। यीशु के नाम सबको शलोम, शलोम, शलोम।